Hello everyone, welcome to Adda247 class 9 and 10 YouTube channel पे। मेरा नाम बच्चों राघवेंद्र सिंह है और इस सेशन में मैं आपको क्लास 10 का चैप्टर 4 जिसका नाम है carbon and its compound, इस चैप्टर के एनसीईआरटी के जो एक्सरसाइज हैं वो मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा, उसके सोल्यूशन बताऊंगा। क्योंकि हमने क्योंकि सारे टॉपिक पढ़ लिए हैं, इस चैप्टर को पूरी तरीके से जब पढ़ लिया है तो अब बारी है क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की। तो एनसीईआरटी के बुक में जितने भी क्वेश्चन एक्सरसाइज में दिए हैं उसका आंसर क्या होगा, तो बच्चों आज हम उसी पर डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो तैयार हैं आप लोग? चलिए आगे चलते हैं बच्चों और स्टार्ट करते हैं एनसीईआरटी एक्सरसाइज को सॉल्व करना। ठीक है, तो अगर एनसीईआरटी के एक्सरसाइज की बात करें तो जो पहला क्वेश्चन पूछा है वो क्या पूछा है? पहला क्वेश्चन ये पूछा है कि इथेन जिसका फॉर्मूला है सी टू एच सिक्स, उसमें कितने कोवलेंट बॉन्ड होते हैं। ठीक है, तो कोवलेंट बॉन्ड कैसे बनते हैं? दो इलेक्ट्रॉन मिलकर, जब दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है तो एक कोवलेंट बॉन्ड बनता है। जी हाँ, तो आपको पता होना चाहिए कि कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है। कार्बन की वैलेंसी होती है 4, कार्बन टेट्रावेलेंट होता है, तो कार्बन कितने बॉन्ड बनाएगा? 4 बॉन्ड बनाएगा। ठीक है, और कैसे बॉन्ड बनाएगा? कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा। ठीक है, तो अगर मैं फॉर्मूला देखूं तो इसमें कितने कार्बन है? 2 कार्बन है। ठीक है, अब ये कार्बन इस कार्बन के साथ एक बॉन्ड बनाएगा। ठीक है, और अब और कितने बना सकता है? 3 और बना सकता है, क्योंकि टोटल हो जाएंगे 4। तो 3 हाइड्रोजन के साथ मैंने इसको जोड़ दिया, बाकी इस कार्बन को भी 3 हाइड्रोजन के साथ जोड़ दिया, है ना। तो देखो यहाँ 2 इलेक्ट्रॉन है तो एक बॉन्ड, यहाँ 2 इलेक्ट्रॉन एक बॉन्ड, एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का और एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन का। यहाँ देखोगे तो एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन का, एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन का। उसी तरह यहाँ एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का, दूसरा इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का। इस तरीके से ये कोवलेंट बॉन्ड बनेगा। ठीक है, अब टोटल कितने कोवलेंट बॉन्ड है तो गिन लेते हैं, 1 2 3 4 5 6 7। तो कितने कोवलेंट बॉन्ड्स हो गए? टोटल 7 कोवलेंट बॉन्ड्स हो गए। कितने? 7। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा, बताइए, बी, यानी कि 7 कोवलेंट बॉन्ड्स। समझ में आ गया ना? तो ये जो आप स्ट्रक्चर यहां देख पा रहे हो, और स्ट्रक्चर को ड्रॉ करने के बाद हमको साफ-साफ पता चल गया कि कितने कोवलेंट बॉन्ड्स हैं इथेन में, वो हैं 7 कोवलेंट बॉन्ड्स। क्लियर? इस तरीके से मीथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, इथीन, कुछ भी पूछ ले, कोई भी कार्बन का कंपाउंड पूछ ले, तो आप उसमें कोवलेंट बॉन्ड की संख्या बता सकते हो, नंबर बता सकते हो, काउंट ही तो करना है, है ना। तो आपने क्या देखा, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई ना, कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन से क्या कर रहा है, शेयर कर रहा है।
तो इन दोनों ने इलेक्ट्रॉन को शेयर किया तो ये जो बॉन्ड बना वो बॉन्ड कौन सा बना? कोवेलेंट बॉन्ड बना। तो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से जो बॉन्ड बनता है वो कोवेलेंट बॉन्ड होता है, और कार्बन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से ही क्या करता है? कोवेलेंट बॉन्ड बनाकर ये कोवेलेंट कंपाउंड्स बनाता है। ठीक है, क्लियर? तो आंसर क्या हो गया? 7 कोवेलेंट बॉन्ड्स। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 2, एनसीईआरटी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने आ चुका है। प्रश्न क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर देने की कोशिश कीजिए। ठीक है, क्या पूछा है? ब्यूटेनोन, ब्यूटेनोन को, ब्यूटेनोन क्या है? ब्यूटेनोन एक 4 कार्बन कंपाउंड है। ब्यूटेनोन एक 4 कार्बन कंपाउंड है जिसमें आपको फंक्शनल ग्रुप कौन सा प्रेजेंट है ये बताना है। चार ऑप्शन दिया है, carboxylic acid, aldehyde, ketone, alcohol. तो क्या होगा आंसर? तो पहले इसका नाम देखो। इस नाम में अगर मैं आपसे कहूं ब्यूटेनोन में ये ब्यूट शब्द क्या बता रहा है? ब्यूट शब्द ये बता रहा है कि 4 कार्बन का ये कंपाउंड है, और इसके आखिरी में क्या लगा है? ओन। ओन ये बता रहा है कि फंक्शनल ग्रुप क्या है? फंक्शनल ग्रुप है कीटोन, है ना, क्योंकि कीटोन होता है तभी तो वो कंपाउंड क्या कहलाता है? ओन कहलाता है, है कि नहीं? प्रोपेनोन, ब्यूटेनोन। तो इसका अगर स्ट्रक्चर आप देखोगे तो ये रहा इसका स्ट्रक्चर। ये देखो कितने कार्बन है, 1 2 3 4। और इस कार्बन को देखो यहाँ कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? C double bond O functional group है, है ना, ये है कि नहीं? एक ये चेन और इस दूसरी चेन और साथ में सी डबल बॉन्ड ओ। तो ये कौन सा ग्रुप होता है? कीटोन ग्रुप होता है। इसका मतलब कि ये ब्यूटेनोन में कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है? आंसर है कीटोन, यानी कि सी। क्लियर? तो इसी तरह आप आंसर दे सकते हो। मान लो कि अगर यहां सी डबल बॉन्ड ओ नहीं होता, यहां सी डबल बॉन्ड नहीं, ओ नहीं होता, कोई दूसरा ग्रुप होता तो उसका नाम बदल जाता, है ना। क्लियर? समझ में आया कि नहीं? इस तरीके से आप पहचान कर आंसर दे सकते हो। ठीक है, अगर मैं आपसे पूछूं बताओ C S three C S two O H, इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है? ठीक है, तो ये देखो ओ एच, ओ एच क्या बता रहा है? फंक्शनल ग्रुप क्या है? अल्कोहल। तो कार्बोक्सिलिक होता है सी ओ ओ एच, अल्डिहाइड की पहचान है सी एच ओ, कीटोन की पहचान है सी डबल बॉन्ड ओ और अल्कोहल की पहचान है ओ एच। तो ब्यूटेनोन में नाम से ही लग गया कि फंक्शनल ग्रुप क्या है, ओन होता है कीटोन में और कीटोन होता है सी डबल बॉन्ड ओ। तो ये रहा इसका स्ट्रक्चर और ये रहा इसका आंसर, है ना बच्चों, क्लियर कट पता चल गया। आगे चला जाए, चलिए। तो अभी तक हमने क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व कर लिया है। दो क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद अब आता है थर्ड क्वेश्चन।
Let's move to the third question. क्या पूछा है? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि वाइल कुकिंग, खाना बनाते समय, if the bottom of the vessel is getting blackened on the outside, यानी बर्तन जो है वो अगर बाहर की तरफ से काला हो जा रहा है, ठीक है, ब्लैक हो जा रहा है, इट मीन्स, इसका मतलब क्या है? The food is not cooked completely, the fuel is not burning completely, the fuel is wet, या fourth option the fuel is burning completely. तो इसका आंसर क्या होगा बताइए बच्चों? आखिर वो बर्तन काला क्यों हो गया बाहर की तरफ से? तो जो हम फ्यूल यूज कर रहे हैं घरों में खाना बनाने के लिए, वो फ्यूल कौन सा है? एलपीजी। एलपीजी के सिलेंडर ही तो घरों में आते हैं, उस पर खाना बनाते हैं हम। तो जो एलपीजी गैस निकल रही है तो एक टाइप का क्या है? फ्यूल है। और ये जो फ्यूल होता है ना, एलपीजी गैस में क्या पाया जाता है? मुख्य रूप से प्रोपेन और ब्यूटेन पाए जाते हैं, यानी कि कार्बन का कंपाउंड ही तो है एलपीजी में। तो एलपीजी गैस में कार्बन का कंपाउंड है और कार्बन कंपाउंड का एक केमिकल प्रॉपर्टी होता है कि उनमें कंबशन होता है। कंबशन मतलब जब वो जलते हैं तो क्या हीट प्रोड्यूस करते हैं, हीट के साथ फ्लेम भी बनेगा लो। तो अगर जो फ्लेम है, अगर वो ऑक्सीजन उसको कम मिला, किसको? फ्यूल को, तो वो कंप्लीट कंबशन होता है। और कंप्लीट कंबशन में आपने देखा होगा फ्लेम कैसा होता है, ब्लू रंग का। तो अगर गैस से ब्लू रंग का फ्लेम निकल रहा है, इसका मतलब ये है कि फ्यूल को प्रॉपर अमाउंट में ऑक्सीजन मिल रहा है, जिसके वजह से उसका कंप्लीट कंबशन हो रहा है, ठीक है। और कोई भी काला धुआं नहीं बनेगा, और काला धुआं नहीं बनेगा तो बर्तन भी काला नहीं होगा। लेकिन गैस में अगर कभी एयर का जो इनलेट होता है, जहां से एयर एंटर करती है गैस में, वो अगर मान लो वहां बंद हो गया या इनलेट छोटा हो गया तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। और ऑक्सीजन की कमी की वजह से जो एलपीजी गैस है वो पूरा कंप्लीटली बर्न कंबशन नहीं हो पाता, इनकम्प्लीट कंबशन होता है। तो जब एलपीजी गैस का फ्यूल का इनकम्प्लीट कंबशन होता है तो ब्लू फ्लेम नहीं येलो फ्लेम आता है, और येलो फ्लेम के साथ साथ काला धुआं भी निकलता है। और वो काला धुआं बर्तन को बाहर की तरफ से क्या करता है, बर्तन का निचला हिस्सा आपने देखा होगा, बॉटम पार्ट काला हो जाता है। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा? इनकम्प्लीट कंबशन ऑफ फ्यूल के कारण हो रहा है, यानी the fuel is not burning completely, है ना। तो ये रहा आंसर बी। क्लियर, समझ में आया? तो वही गैस अगर ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो उसका इनकम्प्लीट कंबशन होगा, और इनकम्प्लीट कंबशन के वजह से जो ब्लैक एयर मतलब ब्लैक जो धुआं निकल रहा है, काला धुआं, वो बर्तन को क्या कर देगी, काला कर देगी। लेकिन अगर गैस चूल्हा एकदम सही है, एक ठीक है, तो उसमें ऑक्सीजन अच्छे से मिक्स हो जाती है गैस के साथ और उसका कंप्लीट कंबशन होता है। कंप्लीट कंबशन में देखा होगा आपने ब्लू फ्लेम निकलता है, और ब्लू फ्लेम से कभी भी बर्तन काला नहीं पड़ेगा। ठीक है, क्लियर। चलिए, तो आप यहाँ चित्र देख पा रहे हो, देखो बर्तन काला हो गया ना, क्यों काला हो गया? क्योंकि जिस गैस पर रखा गया उस गैस में से येलो फ्लेम निकल रहा था, और येलो फ्लेम के साथ साथ धुआं भी निकलता है, काला धुआं। मोमबत्ती को जलते देखा है? तो मोमबत्ती जब जलती है तो जो उसका लौ है, फ्लेम है, उसका कलर क्या होता है? येलो। उसके साथ साथ काफी काला धुआं भी तो निकलता है। आप उसके सामने उस मोमबत्ती के, जलती हुई मोमबत्ती के ऊपर अगर एक गिलास कांच का कोई टुकड़ा ला के रख दो तो देखो वहां काला काला धुआं इकट्ठा होते जाता है और वो काला हो जाएगा। यानी येलो फ्लेम क्या प्रेजेंट कर रहा है? इनकम्प्लीट कंबशन, और इसी के कारण बर्तन भी काला हो जाता है। तो वही लिखा है, due to incomplete combustion of fuel a sooty flame appears which makes the bottom of utensils black from outside. Clear बच्चों? चलिए चलो अब नेक्स्ट पूछा है, explain the nature of covalent bond using the bond formation in methyl chloride. तो ये जो सी एच थ्री सी एल है इसमें कोवलेंट बॉन्ड किस तरीके से बन रहा है आप जरा बताइए, ठीक है। तो पहली बात, ये मिथाइल क्लोराइड को हम कॉमन नेम क्या है, ये एक क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, और ऑर्गेनिक कार्बन कंपाउंड जिसको हम कॉमन नेम होता है क्लोरोफॉर्म। आपने देखा होगा कि पहले हॉस्पिटल में क्या होता था, ऑपरेशन करने के लिए बच्चों पेशेंट को क्लोरोफॉर्म सुंघाया जाता था, तो पेशेंट बेहोश हो जाता था, तो आराम से डॉक्टर ऑपरेशन कर सकता था क्योंकि पेशेंट को दर्द महसूस ही नहीं होता था, है ना। और अक्सर आपने पिक्चरों में देखा होगा कि क्लोरोफॉर्म सुंघाते हैं किडनैप करने के लिए, रुमाल में क्लोरोफॉर्म डाला सुंघा दिया, है कि नहीं। तो ये क्लोरोफॉर्म का फॉर्मूला यही होता है, सी एच थ्री सी एल, ठीक है। अब आपको पता है कि कार्बन के पास फोर इलेक्ट्रॉन होता है आउटर शेल में, और फोर इलेक्ट्रॉन और मिल जाए तो उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। उसी तरह क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए ऑक्टेट कंप्लीट करने को, तो कार्बन को फोर इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, और हाइड्रोजन को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना डुप्लेट पूरा करने के लिए, क्योंकि हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है। और तो जो किसी भी हाइड्रोजन का जो एटम देखोगे तो न्यूक्लियस के बाहर जो के शेल है, के शेल में अधिकतर कितने इलेक्ट्रॉन रखे जा सकते हैं? के शेल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन रखे जा सकते हैं। हाइड्रोजन के केस में एक इलेक्ट्रॉन तो पहले से है, और अगर एक इलेक्ट्रॉन और मिल जाए तो हाइड्रोजन का डुप्लेट भी पूरा हो जाएगा। इसको डुप्लेट क्यों कह रहे हैं? क्योंकि यहां मैक्सिमम के शेल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन्स रखे जा सकते हैं ना, तो टू इलेक्ट्रॉन है इसीलिए डुप्लेट कह रहे हैं। तो रखे जा सकते हैं दो, हाइड्रोजन के पास कितना है? एक, तो उसको और कितना चाहिए? एक। तो हाइड्रोजन को एक चाहिए, क्लोरीन को एक चाहिए, कार्बन को चार इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो किस तरीके से ये मैनेज होगा? ये मैनेज होगा इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से, है ना। तो मैं अगर कोशिश करूं बनाने की तो कार्बन, कार्बन के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन? वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार, तो ये चार मैंने बना दिए।
ठीक है, हाइड्रोजन के पास कितने? एक, तो हाइड्रोजन का मैंने ये एक, एक, एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन बना दिया। तो हाइड्रोजन के इस वैलेंस इलेक्ट्रॉन ने Carbon के इस वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ एक बॉन्ड बनाया। उसी तरह एक और हाइड्रोजन, एक बॉन्ड, क्योंकि तीन हाइड्रोजन है ना, एक और हाइड्रोजन का Carbon के साथ बॉन्ड। अब बचा ये इलेक्ट्रॉन, Carbon का चौथा इलेक्ट्रॉन, ये क्लोरीन, क्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉन है उसके साथ बॉन्ड बना लेगा, और ये बन गया क्या, क्या बन गया? C H three C L बन गया ना। तो बस यही तो मैं कह रहा था। और इसी को हम कॉमन क्या कहते हैं, कॉमनली इसको क्लोरोफॉर्म कहते हैं। तो इस तरीके से आपने बॉन्ड फॉर्मेशन देखा किसमें, क्लोरोफॉर्म में, यानी मिथाइल क्लोराइड में। देखिए दिख गया ना, इजी है समझना। तो किस तरीके से कोवलेंट बॉन्ड बना है मिथाइल क्लोराइड में, जिसे हम क्लोरोफॉर्म कहते हैं, वो आपको यहाँ साफ साफ समझ में आ गया कि Carbon के पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन था, ठीक है, और चार और वो उसको चाहिए, तो Carbon को चार इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्लोरीन को अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, और हाइड्रोजन को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो इस तीन हाइड्रोजन ने Carbon के साथ क्या किया, तीन कोवलेंट बॉन्ड बना लिया, और क्लोरीन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन Carbon के एक इलेक्ट्रॉन से मिलकर ये कोवलेंट बॉन्ड बना लिया, और इस तरीके से फॉर्मेशन हुआ किसका, क्लोरोफॉर्म का, यानी C H three C L का। ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर भी हमने देख लिया। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। तो अभी जो आपने स्ट्रक्चर बनाया ना, किसका, मिथाइल क्लोराइड का ये वाला स्ट्रक्चर, ऐसा स्ट्रक्चर ही क्या कहलाता है, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। तो कोवलेंट compounds का अगर ऐसा स्ट्रक्चर हम बना रहे हैं तो ऐसे स्ट्रक्चर्स को इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर कहा जाता है, क्योंकि हम इलेक्ट्रॉन को डॉट से रिप्रेजेंट कर रहे हैं या क्रॉस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वो डॉट स्ट्रक्चर कहलाता है। तो हमको ethanoic acid, hydrogen sulphide, propanone और फ्लोरीन गैस, इन चार का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है। बहुत आसान है, है ना। अगर इथेनोइक एसिड की बात करें तो इथेनोइक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, इथेनोइक एसिड का फॉर्मूला होता है क्या, C S three C O O H. क्या होता है, C S three, C S three C O O H. तो कितने Carbon, दो Carbon, एक Carbon ये और दूसरा Carbon ये। इस Carbon के इस कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार, ठीक है, और इस हाइड्रोजन का ये इलेक्ट्रॉन है ना, और ये कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन कार्बन के दूसरे इलेक्ट्रॉन से क्या कर रहा है, इस कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन, इस कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन, ये मिलके बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से बॉन्ड बना, और फिर इस कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन ये, क्लियर, एक इलेक्ट्रॉन ये, इस इलेक्ट्रॉन ने OH के एक इलेक्ट्रॉन के साथ मिला, ऑक्सीजन के साथ बनाया, और फिर कार्बन का ये जो इलेक्ट्रॉन है इसके एक दो तीन और चार, तो दो ने इस ऑक्सीजन के साथ दो मिलकर ये बॉन्ड बना लिया, ठीक है। और इस तरीके से इथेनोइक एसिड कंप्लीट हो गया। तो देखो कार्बन के, इस कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन और इस कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन, देख लो ध्यान से, इस कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन में से तीन ने तो हाइड्रोजन के साथ बनाया और एक इस कार्बन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ बनाया, और इस कार्बन के जो चार इलेक्ट्रॉन थे उसने एक तो इस कार्बन से बनाया, एक इस ऑक्सीजन के साथ बनाया, और दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के दो इलेक्ट्रॉन से बनाया। इस तरीके से जाकर C S three C O O H बन गया, ठीक है। फिर दूसरा है हाइड्रोजन सल्फाइड। तो सल्फर की अगर बात करें तो सल्फर को कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए अपने ऑक्टेट पूरा करने के लिए? दो। कितने चाहिए? दो, है ना। तो एक दो तीन चार पाँच छह, दो और चाहिए। तो दो कैसे मिलेगा? दो हाइड्रोजन से। तो ये देखो सल्फर का दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन, एक इस हाइड्रोजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन से और दूसरा वैलेंस इलेक्ट्रॉन सल्फर का हाइड्रोजन के इस वैलेंस इलेक्ट्रॉन से शेयरिंग कर लेता है। यहाँ भी इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, यहाँ भी इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, है ना। और दो इलेक्ट्रॉन से बन गया क्या? बॉन्ड। दो इलेक्ट्रॉन से कितने बॉन्ड बना, बनते हैं? पहले भी बताया, एक। तो सल्फर का एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई तो एक बॉन्ड बन गया, तो ये H टू एस बन गया। तो इथेनोइक एसिड हो गया, एच टू एस हो गया। अब आ जाते हैं प्रोपेनॉन और फ्लोरीन पे, है ना। ये देखो प्रोपेनॉन नाम से लग रहा है कितना, प्रोप मतलब तीन कार्बन और ओन मतलब फंक्शनल ग्रुप क्या है, ketone, C double bond O, ठीक है। तो देखो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तो इस कार्बन के साथ ये जो चार इलेक्ट्रॉन है इसके, इस चार में से तीन तो हाइड्रोजन के साथ मिल गए, कोवलेंट बॉन्ड बना लिया, और एक जो इलेक्ट्रॉन है इस कार्बन का वो इस कार्बन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ मिलकर बॉन्ड बना लिया, तो इसकी वैलेंसी पूरी हो गई, ठीक है। अब इस कार्बन की बात करें तो इसका एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ, इसका ये एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन के साथ, और दो इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन के साथ दो, ठीक है, तो एक दो, मतलब दो यहाँ, एक यहाँ, तीन चार हो गया, और इसकी भी वैलेंसी सेटिस्फाई हो गई। इस कार्बन की बात करें तो इसने इसके साथ एक बॉन्ड बनाया, ठीक है, इस हाइड्रोजन के साथ, इस हाइड्रोजन के साथ, इस हाइड्रोजन के साथ, तो हो गया ना प्रोपेनोन का स्ट्रक्चर, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बन गया। क्लियर? तो बस आपको ये देखना है कि वो जो कार्बन का इलेक्ट्रॉन है वो इसको शेयर किसके साथ करेगा, यहाँ हाइड्रोजन के साथ शेयर कर रहा है, ठीक है। टोटल मिलाकर कार्बन, कार्बन कितने इलेक्ट्रॉन शेयर कर सकता है, कार्बन फोर इलेक्ट्रॉन ही शेयर कर सकता है। कार्बन में फोर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो सकती है और फोर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होते हुए आपको यहाँ दिख रही है, ठीक है। जैसे इस कार्बन की बात करें तो एक दो तीन चार, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए और बाकी चार शेयर कर रहा है। इस हाइड्रोजन का एक ले लिया, इस हाइड्रोजन का एक ले लिया, इस हाइड्रोजन का एक ले लिया और इस कार्बन का एक ले लिया, हो गए चार और चार आठ, शेयरिंग से आठ हो गए। उसी तरह यहाँ भी, उसी तरह यहाँ भी, ठीक है। चलो अब दूसरा है फ्लोरीन। फ्लोरीन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन बात करें तो सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो दोनों फ्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो दोनों फ्लोरीन कह रहे हैं चलो हम लोग अपना एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेते हैं। तो शेयर करने से तुम्हारा वाला मैं अपने में गिन लूंगा, मेरा वाला तुम अपने में गिन लेना। तो फ्लोरीन के पास पहले से सात है, एक ले लेगा, लेगा मतलब शेयर, जो शेयरिंग में एक इलेक्ट्रॉन है उसको अपने में काउंट करेगा तो आठ बोलेगा। दूसरा फ्लोरीन भी क्या करेगा, उसको शेयरिंग में ले लेगा और बोलेगा कि क्या है, मेरा इलेक्ट्रॉन है। जैसे दो लोग एक कार, दोनों लोग मिलकर वो कार चला रहे हैं और दोनों लोग सबको बोल रहे हैं कि मेरे पास क्या है, कार है। तो कार तो एक है, दोनों के पास नहीं है, लेकिन दोनों लोग मिलकर उसको क्या कह रहे हैं, शेयर कर रहे हैं और सबको बोल रहे हैं कि मेरे पास कार है। ठीक उसी तरह यहां भी हो रहा है, ठीक है। तो देखो इस फ्लोरीन का एक इलेक्ट्रॉन, इस फ्लोरीन का एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन मिलकर क्या हो गया, शेयरिंग हुआ, शेयरिंग से बॉन्ड बन गया और दो फ्लोरीन आपस में मिलकर फ्लोरीन गैस बनाते हैं, मॉलिक्यूल बना लेते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ? ठीक है। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो थे तो सात सात इलेक्ट्रॉन, लेकिन शेयरिंग के बाद अब इसके पास भी आठ हो गए, इसके पास भी आठ हो गए, दोनों स्टेबल हो गए, ठीक है। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, तो हमने पिछला क्वेश्चन सॉल्व कर लिया फिफ्थ। अब आते हैं होमोलोगस सीरीज क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा है what is an homologous series, explain with an example. तो होमोलोगस सीरीज की बात कब आती है? कार्बन के जो कंपाउंड्स होते हैं ना, उनमें एक एक कार्बन बढ़ता जाता है तो उसके साथ साथ दो दो हाइड्रोजन भी बढ़ता जाता है। और जो सक्सेसिव मेंबर्स होते हैं किसी भी कार्बन के कंपाउंड्स में, जो सक्सेसिव मेंबर्स होते हैं वो डिफर करते हैं सी एच टू यूनिट से। मतलब एक कार्बन, जैसे मीथेन से मैं इथेन पे चला गया, तो मीथेन से इथेन, तो ये सीरीज बनी। इस सीरीज में मीथेन और इथेन में अंतर कितने का होएगा, सी एच टू यूनिट का आएगा, है ना। तो ऐसे ही सीरीज को, सक्सेसिव सीरीज को हम होमोलोगस सीरीज कहते हैं, ठीक है। तो क्या लिखा है, a series of carbon compounds in which two successive member, successive member मतलब एक के बाद जो नेक्स्ट मेंबर है, लगातार जो सक्सेशन में आ रहे हैं, ठीक है। Two successive member differ in their molecular formula, मतलब उनके मॉलिक्यूलर फार्मूला में कितने का डिफरेंस होता है, सी एच टू का डिफरेंस होता है, मतलब एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का डिफरेंट हो, अ, डिफरेंस हो, ऐसे सीरीज को हम होमोलोगस सीरीज कहते हैं। अब इसको मैं एग्जाम्पल से बताता हूँ। ये देखो एग्जाम्पल, यहाँ क्या दिख रहा है, सी टू एच फोर है ना, ये क्या दिख रहा है, C two H four, clear. अब इसके बाद क्या है, सी थ्री एच सिक्स, तो जरा डिफरेंस देखो कितने कार्बन का है, दो से तीन मतलब एक कार्बन, चार हाइड्रोजन से छह हाइड्रोजन मतलब दो हाइड्रोजन का डिफरेंस है, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ देखो सक्सेसिव है कि नहीं, दो के बाद तीन कार्बन, तीन के बाद चार कार्बन, तो इसका मतलब सक्सेसिव मेंबर्स हैं। अब यहाँ भी देखो तीन से चार मतलब एक कार्बन, छह से आठ मतलब दो हाइड्रोजन, ठीक है। इसी को मैं बढ़ाता चला जाऊं तो जो सक्सेसिव मेंबर्स होंगे इनमें डिफरेंस लगातार कितने का आ रहा है, सी एच टू यूनिट का आ रहा है। तो ये क्या आपस में कौन सी सीरीज कहलाएगी, ये होमोलोगस सीरीज कहलाएगी, ठीक है। तो कार्बन के सभी कंपाउंड्स हैं और इन सभी कंपाउंड्स के जो सीरीज है उसमें सक्सेसिव मेंबर्स का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है उसमें डिफरेंस कितने का है, सी एच टू का डिफरेंस है। और ऐसी सीरीज जिसमें सक्सेसिव मेंबर्स में सी एच टू का डिफरेंस हो, ऐसे सीरीज को ही हम होमोलोगस सीरीज कहते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हो। तो अब आप इस सीरीज का अगला मेंबर बता सकते हो कि नहीं? बिल्कुल। क्या करना है, अगले मेंबर में ये चीज एक्स्ट्रा होनी चाहिए। तो कार्बन चार है तो अगला मेंबर में कार्बन पांच होगा और हाइड्रोजन दो अधिक होंगे तो आठ से दो अधिक टेन, तो सी फाइव एच टेन। अगला सी सिक्स एच ट्वेल्व। तो अब सीरीज बनती गई है कि नहीं, आसान है, इस तरीके से आप बना सकते हो। तो होमोलोगस सीरीज समझ में आ गई। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्या पूछा है, नेक्स्ट पूछा है कि how can ethanol and ethanoic acid be differentiated on the basis of their physical and chemical property. यानी इथेनॉल और इथेनोइक एसिड को हम केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी के हिसाब से बेसिस पे किस तरीके से डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टी में क्या आएगा, melting point, boiling point, solid है कि लिक्विड है, यही सब तो फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं, है ना। तो अगर हम बात करें फिजिकल प्रॉपर्टी की तो इथेनॉल, इथेनॉल रूम टेम्परेचर पे क्या होता है, लिक्विड, है ना, क्योंकि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो होता है 156 केल्विन। एक मिनट, कितना होता है? 156 केल्विन। तो 156 केल्विन समझ रहे हो, इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम है, माइनस में है, है ना, क्योंकि 273 माइनस कर दो तो जितना आएगा उतना सेल्सियस में इसका मेल्टिंग पॉइंट हुआ। तो मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम है। तो ये रूम टेम्परेचर पे जो इथेनॉल है वो आपको किस स्टेट में मिलेगा? सॉलिड में मिलेगा? कतई नहीं, हमेशा लिक्विड में मिलेगा। तो रूम टेम्परेचर पे जिसमें हम इंसान रहते हैं, रूम टेम्परेचर पे इथेनॉल क्या होता है? ये लिक्विड होता है। इसका मेल्टिंग पॉइंट 156 केल्विन होता है और बॉइलिंग पॉइंट होता है 351 केल्विन, है ना। यानी कि अगर मैं थ्री फिफ्टी वन में से 273 माइनस कर दूं, करो कितना आएगा? ये हो गया 11, 11 में से कितना 3 गया, कितना आया? 9 10 11, मतलब 8 आया। और ये हो गया कितना 4, 14 में से कैरी हुआ तो मतलब कैरी आया 1, तो 14 में से 7 गया तो आया 7, और ये कैरी दिया था 2, 2 माइनस 2 0, मतलब 78 डिग्री सेल्सियस। तो 351 केल्विन में से मैंने 273 केल्विन माइनस कर दिया तो मेरा टेम्परेचर किस में आ गया? 78 डिग्री सेल्सियस पे। मतलब इथेनॉल को अगर मैं 78 डिग्री सेल्सियस पे क्या करूं, बॉयल करूं, तो क्या होगा? 78 डिग्री सेल्सियस यानी 351 केल्विन उसका बॉइलिंग पॉइंट, और इस टेम्परेचर पे इथेनॉल लिक्विड से गैस बन जाएगा। ठीक है, क्लियर हुआ? तो ये तो हो गई इथेनॉल की बात। वहीं इथेनोइक एसिड की बात कर लें, है ना बच्चा, इथेनोइक एसिड की बात कर लें तो इथेनोइक एसिड रूम टेम्परेचर पे लिक्विड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है और सॉलिड भी हो सकता है। कैसे, मैं बताता हूँ जरा। इथेनोइक एसिड का आप मेल्टिंग पॉइंट देखो कितना है। इथेनॉल का तो 156 केल्विन था, लेकिन इथेनोइक एसिड का 290 केल्विन। तो अगर मैं 290 लिखता हूं, मैं 290 लिखता हूं, 290 को मैं सेल्सियस में बदलने के लिए 273 से माइनस कर दूं तो ये कितना आएगा? यहाँ 10 गया, 10 में से 3 गया 7, ठीक है, और ये हो गया 8, 8 में से 7 गया 1, 2 में से 2 गया 0, मतलब 17 डिग्री सेल्सियस, 17 डिग्री सेल्सियस। अब आप बताओ, ठंडी के मौसम में, ठंडी के मौसम में हमारे अगल बगल का एटमॉस्फेयर का जो टेम्परेचर है वो तो 17 से भी कम हो जाता है, 10 हो जाता है, 5 हो जाता है, 12 डिग्री सेल्सियस हो जाता है। तो इसका मतलब कि मेल्टिंग पॉइंट अगर इथेनोइक एसिड का 291 केल्विन है, जिसको सेल्सियस में चेंज करेंगे तो इतना आएगा। तो इसका मतलब इतने डिग्री सेल्सियस पे इथेनोइक एसिड मेल्ट होता है, पिघलता है, यानी 17 से कम पे तो वो तो सॉलिड रहता है, फ्रीज होता होगा। तो अगर अगल बगल के एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर 290 केल्विन से यानी 17 डिग्री सेल्सियस से भी कम हो जाए तो ये इथेनोइक एसिड तो क्या होगा, लिक्विड नहीं, ये जम जाएगा, सॉलिड हो जाएगा। और तब इसे क्या कहते हैं, ग्लेशियल एसिटिक एसिड।
समझ में आया? तो रूम टेम्परेचर पे, रूम टेम्परेचर अगर 17 से ज़्यादा है तो इथेनोइक एसिड लिक्विड होगा, लेकिन अगर 17 से कम हो गया तो इथेनोइक एसिड क्या हो जाएगा, ये जम जाएगा। ठीक है, तो रूम टेम्परेचर पे ये लिक्विड भी हो सकता है इथेनोइक एसिड और सॉलिड भी हो सकता है, लेकिन इथेनॉल, इथेनॉल का मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम है, इसीलिए रूम टेम्परेचर पे इथेनॉल हमेशा लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। क्लियर? जबकि इथेनोइक एसिड लिक्विड स्टेट में भी पाया जा सकता है और सॉलिड स्टेट में भी क-, पाया जा सकता है। और जब ये फ्रीज कर जाता है विंटर के मौसम में, जैसा आप देख रहे हो लिखा है, तो इसे हम तब क्या कहते हैं, ग्लेशियल एसिटिक एसिड कहते हैं। ठीक है, ये तो हो गया फिजिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे कंपैरिजन। अब आले-, आते हैं, देखते हैं केमिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे इथेनॉल और इथेनोइक एसिड किस तरीके से डिफरेंट है। तो अगर हम NOH की बात करें जो कि एक बेस है, तो इथेनॉल कभी भी NOH के साथ रिएक्शन नहीं करता, लेकिन वहीं इथेनोइक एसिड रिएक्शन करता है बेस के साथ। देखो सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ इथेनोइक एसिड का रिएक्शन हुआ तो क्या बना, देखो यहाँ सोडियम इथेनोइट बना। तो ये जो आपका, ये जो आपका स्ट्रक्चर बन रहा है, मतलब ये जो कंपाउंड बन रहा है, यही है सोडियम इथेनोइट। तो केमिकल प्रॉपर्टीज के आधार पे इस तरीके से डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि इथेनॉल सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कोई रिएक्शन शो नहीं करता, लेकिन इथेनोइक एसिड सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन शो करता है और क्या बनाता है, सोडियम इथेनोइट बनाता है। ठीक है, इसे सोडियम एसिटेट भी कह सकते हैं। क्लियर? तो केमिकल प्रॉपर्टीज के आधार पर ये डिफरेंस है इथेनॉल और इथेनोइक एसिड में। तो हमने फिजिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे देख लिया और अब केमिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे भी देख लिया दोनों के बीच का डिफरेंस। ठीक है, हो गया हमारा आंसर सॉल्व। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पे। Why does micelle formation takes place when soap is added to water? जब साबुन को पानी में डालते हैं या पानी में यूज करते हैं तो मिसेल फॉर्मेशन क्यों होता है? ठीक है, will a micelle be formed in other solvents such as ethanol? अगर हम साबुन को पानी में न डाल के इथेनॉल में डालें तो भी क्या मिसेल का फॉर्मेशन होगा? तो चलिए पहले देख लेते हैं कि स-, ये मिसेल है क्या, ठीक है, उस मिसेल का फॉर्मेशन क्यों होता है। तो अगर बच्चों साबुन की बात करें तो साबुन क्या होते हैं, सोप क्या होते हैं? Soap are sodium and potassium salt of long chain carboxylic acid. ठीक है, तो कार्बोक्सिलिक एसिड की पहचान क्या होती है, अभी मैंने बताया है। कार्बोक्सिलिक एसिड की पहचान होती है COOH, है ना, और मान लो इधर कार्बन की चेन है बहुत लंबी। अब मैं इस हाइड्रोजन की जगह मैंने क्या कर दिया, मैंने इस हाइड्रोजन की जगह सोडियम प्लस या सोडियम या पोटेशियम प्लस लगा दिया, तो ये क्या बन गया, सी ओ ओ एन ए या सी ओ ओ के, के प्लस बना कि नहीं। तो इस तरीके से होता है, ये है सोप का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये जो चेन है ना, कार्बन की चेन, ये हाइड्रोफोबिक नेचर की होती है। हाइड्रोफोबिक मतलब ये जो कार्बन की चेन है ना, ये देखो, ये जो चेन है कार्बन की, ये हाइड्रोफोबिक नेचर की होती है, मतलब वाटर को पसंद नहीं करती। फोबिक, फोबिक वर्ड आया फोबिया से, फोबिया मतलब किसी चीज का हमको फोबिया है, ठीक है, वो चीज पसंद नहीं है, उससे घबराहट हो रही है, ठीक है। तो कार्बन की सोप में जो कार्बोक्सिलिक एसिड की जो चेन है ना, वो हाइड्रोफोबिक नेचर के होने के कारण वो पानी से दूर रहती है, ठीक है। लेकिन लिपिड, लिपिड हो या आप कह लो ऑयल हो, उसका पसंद है, मतलब वो उसके तरफ अट्रैक्ट करती है। तो ये हाइड्रोफोबिक तो है, लेकिन लिपिड या फैट को लव करती है, उसको पसंद करती है। तो ये लिपोफिलिक भी है, फिलिक मतलब लव करना। तो हाइड्रो यानी पानी से तो इसको एलर्जी है, दूर रहता है, लेकिन फैट या लिपिड को अट्रैक्ट करता है। तो ये चेन हमेशा किसके तरफ होगी, जो हमारे कपड़ों में गंदगी लगी होती है ना, वो अक्सर किस नेचर की होती है, फैट यानी लिपिड नेचर की होती है। तो ये जो चेन है ना साबुन में, ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड का जो चेन है, जो हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है, लेकिन फैट को लव करता है, तो ये जाकर फैट यानी लिपिड से जुड़ जाता है। और ये जो एंड है सी ओ ओ एन ए प्लस या के प्लस, ये जो एंड है, इसे ये एंड होता है हाइड्रोफिलिक, ये वाटर को पसंद करता है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर बनेंगे, क्लियर। तो आप क्या देख रहे हो, ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर अगर होंगे तो जब हम साबुन को पानी में डालेंगे तो ये जितने भी चेन है ना, ये ऑयल के तरफ, ये मान लो ऑयल है, गंदगी है, ये चेन, सारे चेन उसके तरफ आ जाएगी। और ये जो हेड है, जो हाइड्रोफिलिक नेचर का है, यानी कि वाटर लविंग है, ये ऑयल से दूर पानी की तरफ रहेगी, जैसे अगल बगल पानी है। तो इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बनता है जो कि इस तरीके से दिखाई दे रहा है आपको, जिसमें ये देखो कार्बन की चेन जो लिपोफिलिक नेचर की है, मतलब लिपिड को पसंद करती है, तो ये देखो लिपिड को यहाँ येलो से दिखाया गया, ऑयल ड्रॉपलेट, तो ये उसकी तरफ है। और ये जो हेड है वो हाइड्रोफिलिक नेचर का है, मतलब वाटर को पसंद करता है, तो ये ऑयल से दूर पानी की तरफ है, मतलब इधर भी पानी है, इधर भी पानी है, तो ये पानी की तरफ है। तो इस तरीके से ऑयल के गंदगी के चारों तरफ ये जो साबुन का जो स्ट्रक्चर है ना, ये इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बना लेता है और इसी स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, मिसेल। ये क्या बन गया, एक मिसेल। तो मिसेल फॉर्मेशन कैसे होता है, समझ में आया? तो ठीक है, साबुन जो सोडियम एंड पोटेशियम, सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट होते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड के, ठीक है, इनमें ये जो स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो दो नेचर होता है, दो एंड होते हैं। तो साबुन का जो स्ट्रक्चर है उसमें दो एंड होते हैं, एक होता है हाइड्रोफोबिक एंड, एक हाइड्रोफिलिक एंड। तो हाइड्रोफिलिक एंड पानी की तरफ होता है और जो हाइड्रोफोबिक एंड है वो ऑयल की तरफ होता है। तो इस तरीके से साबुन के छोटे-छोटे जो स्ट्रक्चर हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, वो जाकर उससे जुड़ जाते हैं और जुड़ने के बाद ये क्या करते हैं, धीरे-धीरे ऑयल को अपने साथ लेकर बाहर आ जाते हैं और इस तरीके से कपड़ों में से ऑयल, गंदगी बाहर हो जाती है। ठीक है, क्लियर हुआ। लेकिन अगर आप साबुन को इथेनॉल में डालोगे तो इथेनॉल में जो साबुन की ये चेन होती है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड की चेन, वो इथेनॉल में सॉल्युबल होती है। तो अगर आप साबुन को इथेनॉल में डालोगे तो सोप यानी साबुन की ये जो चेन है वो इथेनॉल में सॉल्युबल हो जाएगी, तो वहाँ मिसेल फॉर्मेशन नहीं होगा। ठीक है, तो इथेनॉल में मिसेल फॉर्मेशन नहीं होता है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे। क्वेश्चन नंबर 9 क्या पूछा है, why are the carbon and its compound used as fuels for most application. तो कार्बन और उसके कंपाउंड फ्यूल की तरह क्यों यूज होते हैं? इसलिए यूज होते हैं क्योंकि कार्बन या उसके कंपाउंड जो हैं उनको जलाने पर हीट प्रोड्यूस होता है। क्या प्रोड्यूस होता है? हीट। और heat is a form of energy. ठीक है, उस एनर्जी का हम यूज करके हम उसको दूसरे टाइप की एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, उस एनर्जी का जैसे कोई कोल एंड पेट्रोलियम, खाना बनाना है, कोयले को जलाया, कोयले को, कोयले का कंबशन हुआ तो क्या हुआ, हीट प्रोड्यूस हुआ, उस हीट का यूज करके हमने खाना बना लिया, चाय बना ली, है ना। डीजल पेट्रोल वो भी कार्बन के कंपाउंड्स हैं और वो जब जलते हैं उनका कंबशन होता है तो क्या होती है, हीट प्रोड्यूस होती है। वो हीट, हीट एक टाइप की एनर्जी है, ठीक है, वो हीट के कारण जो गैस निकल रही है उसका यूज करके हम गाड़ियों को चला रहे हैं। तो कंबशन के कारण, हीट प्रोड्यूस होने के कारण ही कार्बन और उसके कंपाउंड को हम फ्यूल की तरह यूज कर पाते हैं। तो क्या लिखा है, carbon and its compound give large amount of heat on combustion. तो जलाने पर बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस करता है और ऐसी हीट को हम कंट्रोल भी कर सकते हैं, ये एक फायदा भी है।
और इसीलिए कार्बन और उसके कंपाउंड को हम फ्यूल की तरह यूज कर रहे हैं, चाहे वो डीजल पेट्रोल हो, चाहे वो कोयला हो, चाहे सीएनजी हो, चाहे एलपीजी गैस हो, चाहे बायोगैस यानी गोबर गैस हो। बायोगैस गोबर गैस में क्या होता है? मीथेन। मीथेन भी तो कार्बन का कंपाउंड है, उसका भी यूज कर रहे हैं हम, क्योंकि उसका भी कंबशन करेंगे तो हीट प्रोड्यूस होगी, है ना। समझ में आया? चलिए, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 9 का आंसर। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे। क्वेश्चन नंबर 10 में क्या पूछा है? Explain the formation of scum when hard water is treated with soap. अब हार्ड वाटर किसे कहते हैं? हार्ड वाटर हमने पढ़ा है कि हार्ड वाटर ऐसा वाटर जिसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स की मात्रा क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो कैल्शियम या मैग्नीशियम सॉल्ट्स के अमाउंट अगर पानी में ज़्यादा हो तो ऐसे पानी को हार्ड वाटर कहते हैं। अब हार्ड वाटर में जब हम साबुन यूज़ करते हैं तो साबुन में जो कार्बोक्सिलिक एसिड का जो चेन है ना, उसके साथ ये कैल्शियम और मैग्नीशियम रिएक्शन करता है और एक इनसॉल्युबल सब्सटेंस का फॉर्मेशन करता है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम स्कम कहते हैं। तो हमेशा हार्ड वाटर में साबुन का यूज करेंगे तो हमेशा स्कम बनेगा, और स्कम जो कि इनसॉल्युबल होता है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो, देखो पानी में साबुन यूज करने की वजह से ये ऊपर एक इनसॉल्युबल सब्सटेंस बन रहा है, दिख रहा है तैरते हुए, ये क्या है, स्कम है। और ये इसलिए बना है क्योंकि जो पानी हमने लिया वो हार्ड वाटर था, उस पानी में कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स का अमाउंट ज़्यादा था, और इसने सोप से रिएक्शन करके स्कम का फॉर्मेशन किया जो कि एक इनसॉल्युबल सब्सटेंस होता है, और इसके वजह से कपड़ा साफ नहीं होता। तो इसीलिए सोप से ज़्यादा अच्छा हार्ड वाटर के लिए क्या यूज़ करना है, डिटर्जेंट। ठीक है, तो ये रहा इसका आंसर। क्लियर? आगे चला जाए, क्वेश्चन नंबर 10 भी देख लिया बच्चों, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे। What change will you observe if you test soap with litmus paper red and blue? Litmus paper दो टाइप के होते हैं, रेड कलर का, ब्लू कलर का, और दोनों कलर के लिटमस पेपर को अगर आप सोप पे टेस्ट करोगे तो आप क्या ऑब्जर्व करोगे? तो पहले आप ये बताओ, सोप एसिडिक नेचर का होता है कि बेसिक नेचर का? तो आंसर है बेसिक नेचर का। तो अगर बेसिक नेचर का है तो अगर हम उसके पास, उसके कांटेक्ट में रेड लिटमस पेपर ले जाएंगे तो रेड लिटमस पेपर बेस के कांटेक्ट में आने के बाद वो क्या हो जाता है, ब्लू रंग में चेंज हो जाता है। तो इसका मतलब सोप से जब हम रेड लिटमस पेपर का कांटेक्ट कराएंगे तो वो ब्लू में चेंज हो जाएगा। लेकिन अगर हम ब्लू लिटमस पेपर को सोप से कांटेक्ट कराएंगे तो ब्लू पेपर, लिटमस पेपर का रंग, कलर चेंज नहीं होगा, वो ब्लू का ब्लू ही रहेगा, क्योंकि, अ, बेस के साथ ब्लू लिटमस पेपर का कलर जो है वो चेंज नहीं होता। क्लियर? जैसा कि आप यहां देख सकते हो क्या लिखा है, soaps are basic in nature, therefore इसलिए it turns red litmus paper into blue.
क्योंकि ये बेस की खासियत होती है कि वो रेड लिटमस पेपर को ब्लू कलर में चेंज कर देता है। But when blue litmus paper is dipped in soap solution its colour does not change. ठीक है, क्लियर? देखो जरा, रेड रंग का लिटमस पेपर लाया गया, साबुन से कांटेक्ट कराया गया, तो देखो ब्लू में चेंज हो गया, है कि नहीं? बस वही तो मैं बोल रहा था। चलो आगे चला जाए, क्वेश्चन नंबर 11 के बाद क्वेश्चन नंबर 12 क्या पूछा है? What is hydrogenation and what is its industrial application. तो बच्चों आप लोगों ने घरों में हमने फ्राई चीज, जैसे फ्राई पकौड़े हो गए, कोई भी चीज तलते हैं, तलना, ठीक है, पकौड़े को तल के खाते हैं, पूड़ी को तलते हैं, तो तलते किसमें? वेजिटेबल ऑयल में, ठीक है, सरसों का तेल, सोयाबीन का तेल, पाम ऑयल, कोकोनट ऑयल, ये सभी वेजिटेबल ऑयल है ना। और वेजिटेबल जो होते हैं उनसे जो ऑयल मिलता है वो अनसेचुरेटेड होता है, और अनसेचुरेटेड होने के कारण ही ये लिक्विड होते हैं रूम टेम्परेचर पे। देखो सरसों का तेल घर में रखा हुआ है, किस स्टेट में होता है? लिक्विड। तो अगर इसमें हम हाइड्रोजन जोड़ दें तो ये अनसेचुरेटेड से क्या हो जाएगा? सैचुरेटेड। और सैचुरेटेड होने के बाद ये लिक्विड नहीं रहेगा, ये रूम टेम्परेचर पे सॉलिड स्टेट में आ जाता है, है ना, जैसे कि डालडा। तो इसका इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन क्या है हाइड्रोजनेशन का? वेजिटेबल ऑयल में अगर हम हाइड्रोजन जोड़ें, ऐड करें, तो हाइड्रोजन को ऐड करना अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ही तो क्या कहलाता है? हाइड्रोजनेशन। तो जो हमारे वेजिटेबल ऑयल हैं वो क्या हैं? वेजिटेबल ऑयल अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, और जब हम उसमें हाइड्रोजन ऐड करेंगे, किसका यूज करके? निकल कैटलिस्ट का यूज करके, तो वो जो वेजिटेबल ऑयल है वो हाइड्रोजन ऐड होने के वजह से सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में चेंज हो जाएगा, और इस प्रोसेस को कहते हैं हाइड्रोजनेशन। और जब वो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में चेंज हो गया तो हम उसे डालडा कहते हैं, है ना, क्लियर। तो इसका मतलब वनस्पति घी बनाने के लिए, है ना, वनस्पति घी बनाने के लिए, वनस्पति घी यानी कि डालडा, है ना, तो जो कि सैचुरेटेड होता है, हम अनसेचुरेटेड वेजिटेबल ऑयल का यूज करते हैं और इसमें हाइड्रोजन को ऐड करते हैं निकल कैटलिस्ट का यूज करके, और इससे हमको क्या मिल जाता है? वनस्पति घी। जो घी होता है, एक तो घी जो जानवरों के दूध से निकाल रहे हैं, मलाई से निकाल रहे हैं, एक तो वो तो एनिमल से मिल रहा है, और ये है वनस्पति घी, यानी ये प्लांट्स के जो ऑयल है उससे मिल रहा है। यही इसका इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन है। वनस्पति घी बनाने में हाइड्रोजिनेशन प्रोसेस का यूज करते हैं, ठीक है। वेजिटेबल ऑयल जो कि अनसेचुरेटेड है उसमें हाइड्रोजन ऐड करते हैं। क्लियर, समझ में आ गया? चलिए अब आते हैं next question, which of the following hydrocarbon undergo addition reaction. तो हाइड्रोजिनेशन जो अभी आपने पढ़ा वो एक प्रकार का, एक टाइप का एडिशन रिएक्शन ही होता है, यानी जहां डबल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड है कार्बन के बीच में, वहां हाइड्रोजन जोड़ा जा सकता है, तो वो वो कंपाउंड एडिशन रिएक्शन शो करेंगे। लेकिन जहां पहले से कार्बन कार्बन के बीच में जब सिंगल बॉन्ड है तो वहां हाइड्रोजन जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा। जैसे कि मैं आपसे कहूं कि मीथेन, मीथेन मतलब C H four single bond. अब मैं आपसे कहूं कि इसमें हाइड्रोजन मैं ऐड करना चाह रहा हूं, क्या हाइड्रोजन ऐड कर पाऊंगा? नहीं, क्योंकि हाइड्रोजन अगर ऐड करना है तो कार्बन की वैलेंसी हो जाएगी फाइव और वो हो नहीं सकती। कार्बन मैक्सिमम कितने वैलेंसी दिखाता है? कार्बन की वैलेंसी चार होती है, तो वो चार बॉन्ड से अधिक बॉन्ड बनाएगा ही नहीं। तो इसका मतलब कभी भी फाइव बॉन्ड तो हो नहीं सकते। तो इसका मतलब ये पहले से सैचुरेटेड था, तो क्या इसमें मैं एडिशन रिएक्शन से हाइड्रोजन जोड़ सकता हूं? नहीं। तो आपको यही बताना है कि इनमें से कहां हाइड्रोजन जुड़ सकता है, यानी कहां एडिशन रिएक्शन शो हो सकता है। एक एक करके चेक कर लेते हैं। सी टू एच सिक्स देखो, तो सी टू एच सिक्स मतलब ये ना, अब यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड, चार बॉन्ड बन गए। अब यहाँ इसमें हाइड्रोजन जुड़ सकता है? कहीं नहीं, तो इसका मतलब इसमें नहीं होगा addition reaction. C three H eight, C three H eight, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब यहाँ भी हाइड्रोजन कहीं जोड़ सकता हूँ? नहीं, क्योंकि कहीं भी हाइड्रोजन जोड़ूंगा तो वो पांच हो जाएंगे और पांच हो नहीं सकता, तो इसका मतलब यहाँ भी एडिशन रिएक्शन शो नहीं होगा। सी थ्री एच सिक्स, ठीक है, सी थ्री एच सिक्स मतलब इस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः हो गए, तीन कार्बन छह हाइड्रोजन, एक दो तीन चार पाँच छः, छह हाइड्रोजन हो गए। अब यहाँ देखो डबल बॉन्ड है, तो यहाँ मैं हाइड्रोजन जोड़ सकता हूँ एडिशन रिएक्शन से। तो हाइड्रोजन अगर जोड़ूंगा तो फिर ये डबल बॉन्ड हटा दूंगा यहाँ से, हट गया ना, और यहाँ हाइड्रोजन जुड़ गया, तो इसका मतलब यहाँ जोड़ सकता हूँ, ठीक है। तो इसका मतलब मैं किस पे टिक कर दूं, इस पे टिक कर दूं, ठीक है। C two H two, C two H two मतलब दो कार्बन दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन मतलब कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होगा। अब जब कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है तो इसमें हाइड्रोजन जोड़ सकता हूं कि नहीं? तो जो भी अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है उसमें हाइड्रोजन एडिशन रिएक्शन से जोड़ सकते हैं, तो इसका मतलब यहाँ भी जोड़ सकते हैं। मीथेन अभी देखा हमने, जोड़ सकते हैं क्या? नहीं, तो इसका मतलब इसमें नहीं होगा। तो सिर्फ यही दो हैं, C two C three H six C two H two. देखो क्यों? क्योंकि ये अनसेचुरेटेड थे और बाकी सब सेचुरेटेड थे, और जब पहले से सेचुरेटेड हैं तो और हाइड्रोजन कहाँ जोड़ोगे, है ना? क्लियर? तो ये हो गया थर्टीन क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या पूछा है बताओ? यहां पूछा है give a test that can be used to differentiate between saturated and unsaturated hydrocarbon. अभी आपने कुछ सैचुरेटेड और अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का एग्जाम्पल देखा, अब ऐसा कौन सा टेस्ट है जिससे इन दोनों को डिफरेंशिएट कर सकेंगे? हमको दिख तो रहा नहीं है। अगर मेरे सामने कोई कंपाउंड ले आया कार्बन का और पूछे बताओ ये प्रोपेन है कि ब्यूटेन है, तो मैं बता नहीं पाऊंगा। अगर उस पर लिखा ना हो तो मैं नहीं बता पाऊंगा, तो मुझे टेस्ट करना पड़ेगा। तो उस टेस्ट का नाम क्या है? ब्रोमीन वाटर टेस्ट। ठीक है, ब्रोमीन का कलर क्या होता है? ब्राउन। ब्रोमीन लिक्विड होता है ब्राउन रंग का। ठीक है, अब अल्केन में अगर देखा जाए, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में अगर हम ब्रोमीन मिलाते हैं तो ब्रोमीन का जो वाइट ब्राउन रंग है वो चेंज नहीं होता। तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ब्रोमीन, ब्रोमीन का ब्राउन कलर चेंज नहीं होता। लेकिन अगर अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में आप ब्रोमीन मिलाओगे तो ब्रोमीन का ब्राउन कलर डिसअपियर हो जाता है, जिससे हमको ये पता चल जाएगा कि जो गिवन हाइड्रोकार्बन था वो अनसेचुरेटेड था। ठीक है, तो इसी टेस्ट को कहते हैं ब्रोमीन वाटर टेस्ट। जरा देखो, अल्केन में हमने ब्रोमीन डाला तो ब्रोमीन का ब्राउन कलर डिसअपियर हुआ नहीं हुआ, लेकिन अल्कीन में जो कि अनसेचुरेटेड है उसमें ब्रोमीन डाला तो ब्रोमीन का कलर ब्राउन होना चाहिए था, लेकिन क्योंकि अनसेचुरेटेड में डाला है तो देखो ये अभी भी कलरलेस है। ठीक है, तो ब्रोमीन के वाटर से हम टेस्ट कर सकते हैं सैचुरेटेड और अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का। ठीक है, तो इसी टेस्ट को कहा जाता है bromine water test. Bromine gives brown colour in saturated hydrocarbon but its brown colour disappear in unsaturated hydrocarbon. Clear? बहुत बढ़िया, चलो आगे चलते हैं और लास्ट क्वेश्चन का आंसर देखते हैं इस एनसीईआरटी के एक्सरसाइज का। क्या लिखा है? Explain the mechanism of cleaning action of soap. Soap किस तरीके से कपड़ों से गंदगी को हटाता है, उसका काम करने का तरीका क्या है, ये पूछा है। तो मैंने क्या बताया, जो सोप होते हैं वो क्या होते हैं? सोडियम और potassium salt of carboxylic acid. अब ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड का जो चेन होता है, ठीक है, ये दो टाइप का होता है, मतलब दो टाइप का बोल रहा हूँ। जो कार सोडियम का जो सोप है वो sodium and potassium salt of carboxylic acid है। तो जो सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट है कार्बोक्सिलिक एसिड का, इसका स्ट्रक्चर देखोगे तो स्ट्रक्चर में एक टेल होता है। टेल कौन सा होता है? टेल होता है कार्बोक्सिलिक एसिड की जो चेन है वो टेल होती है, और जो आयनिक हेड होता है वो हेड हो जाता है, जो कि किसको पसंद करता है? हाइड्रोफिलिक होता है। हाइड्रोफिलिक मतलब वाटर को पसंद करता है।
तो ये लाइक करता है वाटर को, और जो पीछे की ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड की जो चेन है, जिसे हम टेल कह रहे हैं, पूंछ कह रहे हैं, ये वाटर को पसंद नहीं करता, ये लिपिड को, फैट को पसंद करता है, इसीलिए लिपोफिलिक कह रहे हैं। फिलिक मतलब लव, तो यहाँ हाइड्रो है तो मतलब वाटर से लव, और ये लिपोफिलिक है मतलब लिपिड से लव। और ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर ऑयल के किनारे जुड़ जाते हैं। जैसे मान लो ये ऑयल है, ये ऑयल यानी गंदगी है, तो इससे जाकर ये बहुत सारे, अब कौन सा हिस्सा ऑयल से जुड़ेगा? ऑयल यानी लिपिड, तो लिपिड को कौन पसंद करता है? ये टेल, तो जो टेल है वो जाकर जुड़ेगा इससे, तो टेल इससे जुड़ जाएगा और हेड ऐसा रहेगा, है ना। और इस तरीके से ये एक स्ट्रक्चर बना लेगा जिसे क्या कहेंगे? मिसेल कहेंगे। तो ये जो स्ट्रक्चर बना, इसी स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? मिसेल। क्या कहते हैं? मिसेल। और मिसेल एक बार बन गया तो धीरे धीरे ये ऑयल को क्या करता है? दस एमल्शन इन वाटर, मतलब कि एक एमल्शन बन गया मिसेल के फॉर्मेशन से। ये देखो इस तरीके से मिसेल बना, मतलब ये बहुत सारे जाकर देखो एक दो तीन चार, मतलब बहुत सारे ये जो स्ट्रक्चर है सोप का, ये जाकर ऑयल के साथ जुड़ गया और धीरे धीरे इसको ऑयल को क्या करता है, वो निकाल कर बाहर कर देता है पानी में, और इस तरीके से कपड़ों से ऑयल अलग हो जाता है। ठीक है, द सोप मिसेल, ये जो सोप का मिसेल है, helps in pulling out the dirt. ये जो डर्ट है येलो रंग से, उसको निकाल कर ये वाटर में ले आता है और इस तरीके से कपड़े क्लीन हो जाते हैं। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर घूम के, मतलब इस ऑयल यानी गंदगी के चारों तरफ लिपट जाते हैं और एक ऐसा स्ट्रक्चर बनता है। ऐसे स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है? मिसेल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मिसेल। तो ये स्ट्रक्चर मिसेल है। तो इसमें जो हेड वाला पार्ट है, देखो हेड ये पानी की तरफ रहता है और जो टेल वाला पार्ट है, कार्बोक्सिलिक जो, जो टेल है, ये ऑयल की तरफ, लिपिड की तरफ रहती है। ठीक है, इस तरीके से ये साबुन काम करता है। क्लियर हो गया? तो बच्चों आपने इस सेशन में NCERT exercise carbon and compound के जितने क्वेश्चन थे आपने इसका सोल्यूशन देख लिया है ना। I hope you like this session. इसी तरह हर चैप्टर के हम एनसीईआरटी एक्सरसाइज सॉल्व करते रहेंगे। तो आप Adda247 class 9 and 10 official YouTube channel पर आते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much.